भारत और चीन के बीच बढ़ते तनाव के बीच अब भारतीय वायुसेना की महिला लड़ाकू पायलट भी राफेल उड़ाएँगी। बताया जा रहा है कि एक महिला लड़ाकू पायलट जल्द ही गोल्डन ऐरो स्क्वाड्रन में शामिल होंगी। बता दें कि इसमें हाल ही में राफेल युद्धक विमानों में शामिल किया गया है। अधिकारियों की माने तो ये महिला पायलट राफेल विमान उड़ाने का प्रशिक्षण ले रही हैं। अब तक मिली जानकारी के मुताबिक ये महिला मिग 21 लड़ाकू विमान उड़ाती रही हैं और उन्हें राफेल के लिए आंतरिक चयन प्रक्रिया द्वारा चुना गया है। बता दें कि फ़िलहाल भारतीय वायुसेना में 10 महिला पायलट हैं और 18 महिला नेविगेटर हैं, जो लड़ाकू विमान पर अपनी कमान जमा चुकी हैं। इसके अलावा वायुसेना में महिला अधिकारियों की कुल संख्या एक है। गौरतलब है कि चीन के साथ भारत का तनाव दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। स्थिति युद्ध के समान उभर रही है। ऐसे में भारतीय सेना ने चीन को सबक सिखाने के लिए हर मोर्चे पर अपनी तैयारी पूरी कर ली है। यही नहीं, अब राफेल को भी चीन के खिलाफ इस्तेमाल करने की पूरी तैयारी कर ली गई है। बता दें कि अब तक भारत के पास राफेल की एक खेप आ चुकी है। इन विमानों में से अब एक विमान पर भारतीय महिला लड़ाकू पायलट की कमान होगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.